हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 22 और चैप्टर नंबर 22 में हमें पढ़ना है Chief Crops of India. तो जो मुख्य फसलें हैं इंडिया की उनके बारे में पढ़ना है। A crop is annually or season yield of a plant that grown in significant quantities to be harvested as food, fodder, fuel or any other economic purpose. तो जो क्रॉप होते हैं वो आपके एनुअल सीजनल यील्ड्स होते हैं, ठीक है ना, प्लांट्स, और ये इनकी जो सिग्निफिकेंट क्वांटिटीज़ होती है, ठीक है, हार्वेस्ट किए जाते हैं फूड के लिए, फॉडर के लिए, फ्यूल के लिए और कुछ इकोनॉमिक पर्पज़ के लिए भी यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। तो देखिए रबी क्रॉप्स क्या होती हैं, तीन मेन क्रॉप्स होती हैं, रबी क्रॉप्स, खरीफ क्रॉप्स और कैश क्रॉप। तो रबी क्रॉप्स में क्या आती हैं, ठीक है ना, ये कैश क्रॉप्स वाले में जैसे कि हम अभी बता रहा हूँ इसको। चलिए, rabi crops are sown in winter and from October to December and harvested in summer from April to June. तो देखिए जो रबी क्रॉप होती हैं वो विंटर के अक्टूबर से दिसंबर के बीच में इन्हें बोया जाता है, ठीक, और जब अप्रैल और जून का महीना आता है तब इन्हें काट लिया जाता है, ठीक है। वीट, बार्ले, ग्राम, पीस, तो वीट, बार्ले, ग्राम, पीस और मस्टर्ड जो होते हैं ये एग्जाम्पल हैं किसके, रबी क्रॉप्स के। फिर आता है खरीफ क्रॉप्स और ये बारिश के सीज़न में आपका किया जाता है, ठीक है। तो kharif crops are grow with the onset of moon and harvested in September October. तो जब मानसून शुरू होता है तब ये फसलें बोई जाती हैं और सितंबर अक्टूबर में ये काट ली जाती हैं। इसमें क्या क्या आता है, राइस, मेज़, ज्वार, cotton, millets and some examples of kharif crop. तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं आपके खरीफ क्रॉप्स के। फिर आते हैं कैश क्रॉप। ये ऐसे क्रॉप्स होती हैं जिनको सिर्फ पैसे कमाने के लिए हम उगाते हैं, ठीक है, तो उन्हें हम बोलते हैं कैश क्रॉप। तो कैश क्रॉप में मेनली क्या क्या आते हैं, jute, tea, coffee, cardamom and some example of cash crop. तो ये सभी क्या हैं, ये एग्जाम्पल्स हैं आपके कैश क्रॉप्स के। अब यहाँ पे आते हैं the largest producer of wheat in India. तो जो गेहूं है उसका सबसे बड़ा प्रोड्यूसर कौन है, तो वो है आपका उत्तर प्रदेश। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B. Second number, the largest producer of tea in India. तो सबसे ज़्यादा जो टी है वो कहाँ पे होता है इंडिया में, ये आपका होता है असम में। कहाँ पे होता है, असम में, ठीक है ना। असम की कैपिटल क्या है, दिसपुर, और उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है, लखनऊ, ठीक है। ये भी चीज़ें धीरे धीरे जानते रहिए क्योंकि जीके की चीज़ें हैं तो एक्स्ट्रा बताऊंगा तो ठीक ही रहेगा, ठीक है ना। असम की है दिसपुर, ठीक है। The largest producer of rice in India, तो सबसे ज़्यादा राइस कहाँ पे प्रोड्यूस होता है, तो ये होता है वेस्ट बंगाल में। वेस्ट बंगाल की कैपिटल क्या है, कोलकाता, ठीक है। चलिए, the largest producer of sugar cane in India, तो सबसे ज़्यादा शुगर केन कहाँ पे होता है, तो ये होता है आपका उत्तर प्रदेश में। कहाँ पे होता है, उत्तर प्रदेश में।
The largest producer of coffee in India, सबसे ज़्यादा कॉफ़ी कहाँ पे होती है? तो ये होती है कर्नाटक में, ठीक है ना। कर्नाटक में एक पहाड़ी है बाबा बुदन की पहाड़ी, तो यहाँ पे आपकी आ, क्या होता है, कॉफ़ी सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस की जाती है, ठीक है ना। और दो तरीके की कॉफ़ी होती है, अरेबिका, ठीक है ना, अरेबिका और रोबस्टा, ठीक है। चलिए, the largest producer of pulses in India, तो सबसे ज़्यादा दालें कहाँ पे होती हैं? तो ये आपकी मध्य प्रदेश में होती हैं, एमपी में होती है। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल। और कर्नाटक की क्या थी? Bengaluru. The largest producer of cotton in India, तो कॉटन सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है दोस्तों? तो ये होता है गुजरात में, ठीक है ना। गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर, क्या है? गांधीनगर, ठीक है। अगला है question number eight, the state with the highest per hectare yield is jute. तो सबसे ज़्यादा कम हेक्टेयर में जूट को प्रोड्यूस करना कहाँ पे होता है? तो ये होता है वेस्ट बंगाल में। और दुनिया में सबसे ज़्यादा जूट का प्रोडक्शन जो है वो कहाँ पे होता है? वो भी आपका होता है इंडिया में, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो दोस्त यहाँ पे वीडियो खत्म होता है, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।